सुशांत सिंह का जाना रिया चक्रवर्ती के लिए काफ़ी मुश्किल बढ़ाता जा रहा है। दरअसल इतनी मशक्कत के बाद भी रिया को ईडी ऑफिस जाना ही पड़ा। ईडी ऑफिस में रिया से इस केस के सिलसिले में तकरीबन आठ घंटे से ज़्यादा पूछताछ की गई। जानकारी के मुताबिक इस दौरान एक्ट्रेस रिया चक्रवर्ती से उनकी संपत्ति को लेकर और उनके इनकम सोर्स को लेकर सवाल जवाब किए गए। वहीं बताया जा रहा है कि रिया ने ईडी को एक ऑडिट रिपोर्ट दी है। इस रिपोर्ट के जरिए रिया ने अपने खार वाले फ्लैट के बारे में जानकारी दी है। ईडी को रिया ने बताया कि उस खार वाले फ्लैट के लिए उन्हें कैसे लोन मिला है। इसके अलावा भी रिया से ईडी ने साढ़े आठ घंटे पूछताछ की। वहीं रिया के भाई से भी ईडी ने काफ़ी पूछताछ की, लेकिन उन्हें दो से ढाई घंटे में छोड़ दिया गया था, जिसके बाद रिया शाम को अपने पिता के साथ ईडी ऑफिस से बाहर निकली थी। आपको बता दें, सुशांत के जाने के बाद उनके परिवार वालों ने रिया पर आरोप लगाया था कि रिया ने सुशांत के अकाउंट में से 15 करोड़ निकाल लिए थे, जिसके बाद ईडी ने इन सब मामले से जुड़े हुए सवाल भी रिया से पूछे हैं, लेकिन रिया ने इनके क्या जवाब दिए हैं वो तो अभी तक पता नहीं चल पाया है। सुशांत के जाने के बाद इस केस का दोष रिया को दिया जा रहा है। साथ ही इस मामले में रिया के भाई को भी आरोपी माना जा रहा है। इन सबको देखते हुए ईडी पूरी जांच कर रही है। इसके अलावा ईडी ने सुशांत सिंह की बिजनेस मैनेजर रह चुकी श्रुति मोदी का भी बयान लिया है। श्रुति मोदी ने बताया कि मैंने अपना बयान दर्ज करा दिया है और अब मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूंगी। सुशांत मामले में सीबीआई जांच भी शुरू कर दी गई है। ऐसा माना जा रहा है कि सीबीआई भी रिया चक्रवर्ती से पूछताछ कर सकती है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।